हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Exam Master चैनल में। और सीरियसली ये वीडियो आप सबके लिए बहुत ज़रूरी है। कैसे आप लोग संस्कृत अगर लेना चाहते हैं UPTET के एग्ज़ाम में, तो पहली बात तो आपको यहाँ से अंदाज़ा हो जाएगा कि संस्कृत भाषा में किस प्रकार के प्रश्न UPTET में पूछे जाते हैं, CTET से कितना अलग, प्लस किस लेवल के पूछे जाते हैं, कहाँ से किन स्रोतों से क्वेश्चन आते हैं। एक माइंड मेकअप बनाइए अपने अंदर इस वीडियो को देखने के बाद। और ऐसी ऐसी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा जो वाकई में भाषा के चयन करने में और भाषा के प्रश्नों को सॉल्व करने में दोनों में आपको मदद करेंगी। तो 30 क्वेश्चन हैं यहाँ पर संस्कृत के जो UPTET exam में ही पूछे गए हैं, सभी क्वेश्चन पूछे गए हैं। जैसे देखिए, अब कहाँ से क्वेश्चन पूछता है ये जानना आपका बहुत ज़रूरी है। तो आपका पहला टॉपिक है, मैं आपको बता दूं कि व्याकरण से क्वेश्चन आता है। व्यंजन संधि का उदाहरण यहाँ आपसे पूछ रहा है। तो संधि के स्वर व्यंजन है ना, तो व्यंजन संधि, स्वर व्यंजन और विसर्ग, तीन प्रकार होते हैं संधि के। अब संधि के प्रकार से ये क्वेश्चन पूछ लिया है, व्यंजन का एग्जाम्पल। तो दोस्तों सज्जनः, क्यों? क्योंकि सज्जन जो शब्द है ये सत और जन ये मिल करके बना है। तो ये जो सत है ये यहाँ पर और कोई मात्रा नहीं है तामे हलंत, ठीक है, यानी यहाँ पर स्वर का मेल नहीं हो रहा है, ये व्यंजन है, इसलिए व्यंजन संधि होगा। बाकी सब में आप देखेंगे तो साधु में ऊ, पावक में पाव, जलौध में जलौध है ना, आ ऊ, सब में स्वर हैं, लेकिन सत जन में व्यंजन संधि का एग्जाम्पल है। तो ये देखिए संधि से संधि के टाइप का क्वेश्चन पूछा। अब उत्तम पुरुष से संबंधित सर्वनाम शब्द कौन सा है? अब देखिए यहाँ पर पुरुष और सर्वनाम से क्वेश्चन आया है। तो प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष शब्द रूप आपने देखा है, लेकिन ये धातु रूप का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 62 देखिए, वयम, ये उत्तम पुरुष है, ठीक है, वयम ये उत्तम पुरुष का सर्वनाम है, ठीक है। धातु रूप में सॉरी क्रिया आती है, क्रियापद नहीं है ये, ये सर्वनाम है, यहाँ लिखा हुआ है सर्वनाम, तो ये क्रियापद है, ठीक है। धातु रूप में क्रिया आती है, ये सर्वनाम पद है, क्रियापद नहीं है, ठीक है। तो वयम सही जवाब होगा 62 में पहला विकल्प। अगला देखिए, ध्र धातु में तिन प्रत्यय का योग करने पर कौन सा रूप बनता है? अब अगर ध्रा धातु है, आपकी मूल धातु है, और तिन प्रत्यय आपने लगा दिया तो उपसर्ग प्रत्यय से ये क्वेश्चन आता है, और संस्कृत के जो प्रत्यय होते हैं वे अलग होते हैं, तो ये धृति हो जाएगा, पहला वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, धृति प्रत्यय, धृति शब्द बनेगा, ठीक है।
छंदानुगत शिक्षण प्रणाली होती है व्याकरण की, पद्य की, गद्य की या कथा की, छंदानुगत। अब ये क्वेश्चन शिक्षण प्रणाली से पूछा है, संस्कृत शिक्षण विधि से पूछा है और पद्य की ये होती है जब आप छंद छंद जो है वो काव्य से संबंधित है, ठीक है, पद्य। शुद्ध वाक्य कौन सा है? तो एक देखिए क्वेश्चन शुद्ध और अशुद्ध वाक्य से भी पूछा है, क्वेश्चन नंबर पैंसठ। तो दोस्तों यहाँ पर त्वम ग्रहम गच्छसि, ये वाक्य शुद्ध है, चौथा वाला विकल्प, बाकी तीनों गलत हैं। वनेपि पदे का संधि, ये वनेपि शब्द है और इस पद में कौन सी संधि है? ये क्वेश्चन देखिए संस्कृत में पूछ लिया, लेकिन समझ में आ रहा है कि आपसे क्या पूछा है। छाछठ। तो दोस्तों पूर्व रूप, पूर्व रूप होगा, ठीक है। नीति मार्गम, इसके नीति मार्गम के ना परिलयंती। तो देखिए यहाँ पर कुलीनः, जनः, सेवकः या बालकः, क्वेश्चन नंबर सड़सठ। तो दोस्तों कुलीनः, ठीक है, कुलीन यानी जो अच्छे कुल से संबंध रखते हैं, कुलीना, ठीक है। तत्रैव में कौन सी संधि है? तत्रैव में संधि पूछ रहा है आपसे, हिंदी में क्वेश्चन है वृद्धि संधि, लेकिन एक से दो क्वेश्चन आपको संस्कृत में भी देखने को मिले इस पेपर में। संस्कृत में अयोगवाह वर्णों की संख्या कितनी है? क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन। तो दोस्तों चार अयोगवाह हैं संस्कृत में, चार अयोगवाह माने गए हैं। तो दोस्तों बताना चाहूँगा कि ये अयोगवाह चार कौन से हैं। पहला है आपका अनुस्वार, अनुस्वार जो कि ऐसे। दूसरा है आपका विसर्ग जो कि दो बिंदी होती है ऐसे। तीसरा है जिह्वा मूलीय, ठीक है, इसका चिन्ह ऐसे रहता है। और चौथा अयोगवाह है उपधामनीय, ठीक है, उपधामनीय। ये चार अयोगवाह हैं। और प्रत्याहार सूत्रों में इन वर्णों का योग नहीं है, लेकिन ये दूसरे वर्णों से मिल करके अपना अस्तित्व प्रकट करते हैं, ठीक है। अनुरूपम में कौन सा समास है? चारों ऑप्शन है आपके सामने। क्वेश्चन नंबर सत्तर है आपकी स्क्रीन पर और इसका सही जवाब है पहला ही, अव्ययी भाव, अनुरूप। अव्यय लगा हुआ है, आपने पहले ही जान लिया होगा। कौन सा स्वर ह्रस्व नहीं होता है? ह्रस्व स्वर कौन सा नहीं होता है? क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन, सही जवाब होगा चौथा विकल्प। ये उ और ओ ये दोनों ह्रस्व स्वर नहीं होते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए, सहयुक्ते प्रधाने सूत्र किस विभक्ति का बोधक है? क्वेश्चन नंबर 72 आपकी स्क्रीन पर है। बहत्तरवां प्रश्न, सही जवाब होगा तृतीया विभक्ति। सहयुक्ते प्रधाने ये सूत्र तृतीया विभक्ति का बोधक होता है। बाल कावपि इस शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? बाल कावपि। क्वेश्चन नंबर 73 आपने देख लिया, आपके चारों ऑप्शन हैं आपकी स्क्रीन पर। सही जवाब होगा बालकौ और अपि, बी ऑप्शन करेक्ट है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं, आपकी स्क्रीन पर देखिए। बगुले को संस्कृत में क्या कहते हैं? बगुले, तो दोस्तों कपोत कबूतर होता है, काक कौवा होता है, और बक जो है ये बगुला होता है, ठीक है। बक जो है चौहत्तर में सी ऑप्शन, इसका मतलब बकुला होता है, ठीक है। हरिये क्रुध्यति में हरिये कौन सा कारक है? क्वेश्चन नंबर 75, सही जवाब होगा संप्रदान। संप्रदान कारक होगा। कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, तो हरिये शब्द, ठीक है, के लिए और अपादान से अलग होने के लिए, ठीक है। छिहत्तर, अस्मद शब्द की षष्ठी बहुवचन रूप क्या होगा? अस्मद शब्द, क्वेश्चन नंबर छिहत्तर, सही जवाब होगा न, षष्ठी बहुवचन होगा न। रमा शब्द का चतुर्थी एक वचन रूप कौन सा है? रमा शब्द सतहत्तर है आपकी स्क्रीन पर, सही जवाब होगा रमाये। पितृ शब्द का सप्तमी एक वचन रूप कौन सा है? तो भाई शब्द रूप और धातु रूप, तो ये धातु रूप नहीं बल्कि शब्द रूप से ये है, तो शब्द रूप धातु रूप दोनों आपको पढ़ना पड़ेगा। 78 में सी ऑप्शन पितरी, ठीक है, ये शब्दों का रूप है। इक प्रत्याहार के अंतर्गत कौन से वर्ण आते हैं? इक प्रत्याहार, क्वेश्चन नंबर 79 में ई उ री ल पहला ऑप्शन सही होगा। महेश्वर सूत्रों की संख्या कितनी है? तो चौदह बार डमरू बजाए थे, तो चौदह उनकी संख्या हो गई, बी ऑप्शन। ड़ का उच्चारण स्थान क्या है? ड, ट, ठ, ड़, ढ, अ, ट, ठ, के टी एम, यानी क्वेश्चन नंबर इक्यासी में हो जाएगा मूर्धा। के टी एम मैंने क्यों बताया आपको? के फॉर कंठ जो कि है का खा गा घा, टी फॉर तालु जो कि है चा छ जा झ, और एम फॉर है मूर्धा जो कि है आपका ट ठ ड ढ। तो ये ट्रिक से मैंने आपको मूर्धा बता दिया और ये ट्रिक आप अपना लीजिए। चौरभ्यम पद में प्रयुक्त तत्पुरुष समास किस विभक्ति का है? चौरभ्यम। क्वेश्चन नंबर बयासी में पहला ऑप्शन पंचमी।
क्वेश्चन नंबर तिरासी, पितरम शब्द में विभक्ति और वचन कौन से हैं? पितरम, क्वेश्चन नंबर तिरासी, सही जवाब होगा द्वितीय बहुवचन होगा ये, पिता शब्द का रूप है। नद्यः शब्द में विभक्ति और वचन कौन सा है? क्वेश्चन नंबर 84 है आपकी स्क्रीन पर, पहला ऑप्शन देखिए, प्रथमा बहुवचन, ये नद्या, नदी का रूप है, ठीक है। चलिए, खंडवती, इस हिंदी संख्या का बोधक क्या है? खंडवती, हो सकता है आप में से कुछ लोग पहली बार इसे सुने, छियानवे होता है ये, नाइन्टी सिक्स। भवत क्रियापद में प्रयुक्त लकार, पुरुष और वचन आपको बताना है भवत। क्वेश्चन नंबर छियासी में चौथा विकल्प लोट मध्यम बहुवचन, डी ऑप्शन, लोट मध्यम बहुवचन, चौथा विकल्प सही होगा। सर्वनाम शब्द कौन सा नहीं है? क्वेश्चन नंबर सत्तासी, सही जवाब होगा दोस्तों अपि, ये सर्वनाम शब्द नहीं है, बाकी ये हैं, लेकिन अपि जो है ये क्या है? अव्यय है। अगला क्वेश्चन देखिए आपकी स्क्रीन पर होगा, क्वेश्चन नंबर अट्ठासी, स्वास्थ्य पद के प्रयोग में की जाने वाली विभक्ति कौन सी है? क्वेश्चन नंबर 88 है। तो दोस्तों चतुर्थी विभक्ति है ये, चतुर्थी। कादम्बरी ग्रंथ के रचनाकार कौन है? तो बाणभट्ट। क्वेश्चन नंबर नवासी में सी, बाणभट्ट, ठीक है। और माँ आखिरी क्वेश्चन, महाकवि कालिदास द्वारा विरचित नाटक कौन सा है? क्वेश्चन नंबर 90 में सही जवाब होगा मालविकाग्निमित्रम, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आप में से जो लोग संस्कृत की तैयारी कर रहे हैं, मुझे पता है ये सीरीज़ आपको बहुत अच्छी लगी और अब आपके माइंड में इतना आ गया होगा कि क्वेश्चन कैसा पूछता है। अब जो क्वेश्चन होगा इस बार वो टेन प्लस टू लेवल का आएगा UPTET पे और आपको कड़ी मेहनत करनी होगी। तो अगर आप संस्कृत, हिंदी, बाल विकास, पर्यावरण, पेपर वन और पेपर टू दोनों के लिए कंप्लीट नोट्स और अच्छी तैयारी चाहते हैं, सौ से अधिक नंबर लाना चाहते हैं, तो हमारा व्हाट्सअप नंबर है nine four five two two six seven four nine two, यानी चौरानवे बावन छब्बीस चौहत्तर बानवे, ये हमारा ऑफिशियल व्हाट्सअप नंबर है। आपको इस नंबर पर ऐड होने के लिए मैसेज करना होगा अपना नाम और गांव का नाम लिख करके, आप किस डिस्ट्रिक्ट से हैं। आपको स्पेशल ग्रुप में ऐड होने की प्रोसेस बताई जाएगी। आपको सभी complete classes, all important topic के लेक्चर, महत्वपूर्ण नोट्स, प्रैक्टिस सेट सब कुछ बना करके प्रोवाइड करवाया जाएगा पीडीएफ फॉर्मेट में। तो ज्वाइन करें special group for complete success और लाएं हंड्रेड प्लस मार्क्स एक बार में। Thank you so much. Video को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत शुक्रिया।